आज मैं आपसे एक्सपायरी के ऐसे शानदार चार स्ट्रेटेजी शेयर करूंगा जिससे आपका जो एक्यूरेसी है वो कम से कम 90 से लेकर 95% का आ जाएगा। और इन चारों में से मेरा सबसे फेवरेट तीसरा और चौथा है, तो उसके साथ पूरा वीडियो में बने रहिएगा। देखिए, आप जब एक्सपायरी की हम बात करते हैं तो ये एक्सपायरी सारे चीजों के लिए ही लागू होगा, मतलब बैंक निफ्टी के लिए भी इस्तेमाल कर पाएंगे। ये जो स्ट्रेटेजी मैं शेयर करने वाला हूं निफ्टी के लिए, फिन निफ्टी, मिड कैप, सेंसेक्स, सारे के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए यहाँ पे शुरू करते हैं। तो सबसे वाला हमारा जो पहला होगा उसका टारगेट और उसका स्टॉप लॉस वो आप अच्छे से पहले समझ लीजिए कि सारे के सारे का अलग होगा। सबसे पहला वाला होगा, इस चीज को पहले समझ लीजिए कि मार्केट तो खुलता है सवा नौ बजे, मार्केट सवा नौ बजे खुलता है, तो आपको यहां पर करना क्या है, आपको वेट करना है लगभग यहां पर सात मिनट का। सात मिनट मार्केट के खुलने के बाद सात मिनट। अब सात मिनट बाद कैसे करेंगे, शुरुआत में पहला जो कैंडल बनेगा उसका हाई लो आपको मार्क तो करना ही है, इसमें कोई शक नहीं है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग ना कंफ्यूज होते हैं कि हमको कॉल लेना है या पुट लेना है, कंफ्यूजन यहाँ पे आती है। तो यहाँ पे बड़ा सिंपल है कि पहला पांच मिनट तो आपने मार्क कर लिया, अब जब नौ बज के जब इक्कीस मिनट शुरू हो रहा है तो यहां पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे वेट करना है, देखना है कि मार्केट अब किस दिशा में जाता है। तो मार्केट में बहुत बार होगा कि शुरुआत का दो मिनट हो सकता है, मान लीजिए पहला कैंडल रेड बना है, ऐसा बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी होती है, पहला रेड कैंडल बना है, अब मार्केट धीरे धीरे ऊपर जाने लगा है। कौन सा वाला कैंडल, नौ बीस का कैंडल, लेकिन दो मिनट बाद आप पाएंगे कि वो कैंडल फिर से नीचे आ रहा है। तो इसलिए आपको नौ बज के बीस मिनट में कभी ट्रेड नहीं लेना है। नौ बज के बीस मिनट में ट्रेड लेने का मतलब यही होगा कि आपने अपने पैरों पे खुद ने कुल्हाड़ी कुल्हाड़ी मार दी। तो इसलिए आपका ट्रेड बिल्कुल एग्जीक्यूट कब होगा, वो होगा नौ बज के तेईस मिनट पे। नौ बज के तेईस मिनट पे जब आप, आप वहां पे एंट्री करेंगे तो वहां पर मार्केट जिस दिशा में भी जाएगा आप वहां से एंट्री करके आप बहुत जबरदस्त प्रॉफिट कमाएंगे। ये तो मैंने आपको बताया कि रेड कैंडल बना फिर रेड कैंडल बना। दूसरा एक सिनेरियो कैसा होगा, पहला एक रेड कैंडल बना और अगला कैंडल फिर धीरे धीरे पहले नीचे गया, शुरुआत का दो मिनट। आप कहेंगे कि मार्केट तो बढ़िया फॉल कर रहा है, पहले पहले ले लो, लेकिन ऐसा अक्सर होगा कि दूसरे मिनट में, मतलब जब दूसरा कैंडल बनना शुरू हुआ तो बाईसवें मिनट में ये ऊपर जाना शुरू होगा, मतलब नौ बज के बाईस मिनट में फिर ऊपर जाना शुरू होगा। आप देखेंगे यहां पर फिर एक आपको विक दिखाई देगा और एक ग्रीन कैंडल अब फॉर्म होना शुरू होगा। इसलिए जल्दबाजी करना आपके लिए बिल्कुल सही नहीं होगा। ये देखिए, ये ये जो मैंने अभी जो आपको तरीका बताया, ये खासकर तब होता है जब मार्केट में बहुत बड़ा सा एक रेड कैंडल बनता है, मतलब मार्केट बहुत बहुत बड़ा फॉल करता है। उस समय क्या होता है कि बायर्स, मतलब समझ लीजिए कि यहां से फॉल करके नीचे तक आया, बहुत बार होगा कि ये रेजिस्ट, ये एक सपोर्ट का है, ये सपोर्ट के जगह के रुकेगा, तो यहां से बायर्स एक्टिवेट होते हैं तो मार्केट को धीरे धीरे करके यहां से फिर ऊपर लेके जाते हैं। तो इसलिए सिर्फ रेड कैंडल देख के ही आपको वहां पे पुट लेना ये जरूरी नहीं है, इसलिए आपको इन सारी चीजों को समझना पड़ेगा।
अब हम पहले बात करेंगे कि आपका यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस क्या होगा और आपका यहाँ पे टारगेट कितना होगा। तो स्ट्राइक प्राइस की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे आप हमेशा इन the money में काम कर, देखिए एक तो होता है एक्सपायरी के दिन हम सब जानते हैं कि आपको बहुत सस्ते में मिल जाता है, तो अगर आपसे संभव हो तो फिर इन द मनी में काम करिए, अगर आप कर पाते हैं तो। अगर आप नहीं कर पाते तो वो कौन सा प्रीमियम होगा, वो होगा कम से कम पंद्रह रुपए के ऊपर, उसके नीचे दिन के शुरुआत में काम मत करिए, क्योंकि पंद्रह रुपए के नीचे अगर आप चले जाते हैं, बहुत सारे लोग समझते हैं कि एक्सपायरी के दिन बहुत ज्यादा सस्ता मिलता है तो हम दो चार रुपए रुपए का भी दिन की शुरुआत में लेके बहुत बड़ा अमाउंट बना देंगे, ऐसा होगा नहीं, क्योंकि मार्केट में दिन की शुरुआत में लगभग बारह बजे तक उतना ज्यादा प्रीमियम का इंट्रिंसिक वैल्यू बढ़ता नहीं है। तो हाँ, एक्सपायरी के हिसाब से तो अगर आप पंद्रह रुपए के ऊपर कोई वाला भी लीजिए, बेहतर होगा आप शुरुआत में एटीएम में ही काम करें, बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा। कितना प्रॉफिट होगा अब ये मैं आपको बताता हूं। देखिए, अगर आप आईटीएम में काम कर रहे हैं तो आपका सबसे पहले टारगेट होना चाहिए कम से कम 50% से लेके 80% के बीच में। सुनने में बड़ा अजीब लग रहा होगा, लेकिन एक्सपायरी के दिन अगर आपका ट्रेड सही है तो 50% से 80% बिल्कुल बड़ी बात होती ही नहीं है। वो market with in micro second में आपको वो पैसा दे देता है। जब प्रीमियम, जब मार्केट थोड़ा मूव करता है और प्रीमियम आप तुरंत देखेंगे भागता है बड़ा तेज, तो इन द मनी में अगर आपका आपका अगर पोजीशन आपने सटीक लिया है, आपका फायदा बहुत हो सकता है। कई कबार 50 से 80 होगा, 80 से 150% भी हो सकता है। मतलब मान लीजिए आपने दो चार लॉट अगर आप लिए हैं और आपका 5000 रुपए आपने खर्चा किया है, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, एक्सपायरी के दिन 5000 का आपने दो चार लॉट जो भी आपने लिया होगा, तो 5000 का आप पाएंगे कि वो थोड़े ही पल में वो कम से कम 4000 से लेके 5000 तक और आपका प्रॉफिट चला जाएगा। मतलब जितना पैसा आपने इन्वेस्ट किया उससे उसका दुगना आपको मिल सकता है, ये पैसा उससे भी ज्यादा जा सकता है, लेकिन डिपेंड करता है कि आप कब तक होल्ड कर सकते हैं। लेकिन मेरा ऐसा मानना कि आप अगर एक्सपायरी में हैं तो देखिए बहुत ज्यादा भी होल्ड करना सही नहीं होता। तो मैंने आपको एक टारगेट बता दिया कि आपका 50 से लेके आपका 80% का आपका फिर आपका टारगेट होना चाहिए, ठीक है। अभी हम इसको थोड़ा सा चेक कर लेते हैं कि मैंने जो आपको तौर तरीका बताया वो कैसे एग्जीक्यूट होता है, उसको आप थोड़ा समझेंगे। यहाँ पर देखिए, अब ये अगर मैं 13 तारीख की बात करूं तो 13 तारीख को आप क्या देखते हैं, 13 तारीख को देखिए पहला कैंडल कैसा बन रहा है, ये ये पहला कैंडल बन गया। अब पहला कैंडल बनने के मैं आपको क्या कह रहा था कि पहला पांच मिनट के बाद फिर जब नौ बज के बीस इक्कीस मिनट आता है तो कई बार होगा मार्केट फिर दिशा बदलेगा, फिर दो मिनट बाद फिर नीचे आएगा। तो ये वाला कैंडल अगर आप देखेंगे ध्यान से तो शुरुआत में ऊपर गया था, ऊपर जाने के बाद दो मिनट बाद फिर नीचे आया, तब जाके ये रेड कैंडल बना। तो इसलिए आपको यहां से पुट लेना है। अगर आपने गलती कर दी कि पहला रेड कैंडल बना और अगला कैंडल फिर जहां जाएगा मैं तुरंत वहां से मैं कॉल ले लूंगा, क्योंकि ये पहला जैसे ही ये नौ बज के बीस मिनट पर कैंडल बनना शुरू हुआ था ये वाला कैंडल, तो यहाँ पे मार्केट ऊपर जाने लगा था। तो आप ऊपर जाते देख अगर आप कॉल बाय कर लेंगे आप बहुत बड़े घाटे में पड़ जाएंगे। इसलिए आपको यहाँ पे क्या लेना है, आपको यहाँ पर पुट लेना है। और पुट जैसे अगर आपने यहाँ पे एंट्री की होती तो आपका यहां तक होल्ड करना होगा। तो अगर मैं इसको मापूं, मान लीजिए आपने कुछ यहां से अगर आप, क्योंकि दो मिनट बाद यहां मार्केट यहां पे आ जाएगा, तो ये आठ forty three thousand eight hundred thirty three और नीचे मार्केट कहां तक नीचे गया था, लगभग यहां तक नीचे गया था, यहां तक नहीं मार्केट और नीचे गया था, लगभग यहां से एट थर्टी थ्री हमने गिना है और ये सेवन एटी एट, तो लगभग यहाँ पे आप पा रहे हैं कि मार्केट कम से कम 50 पॉइंट नीचे गया। बैंक निफ्टी में 50 पॉइंट, वो भी एक्सपायरी के दिन का मतलब होता है कम से कम आपका प्रॉफिट जो है, प्रॉफिट का पैसा वो 50% तो बन ही जाएगा आंखें बंद करके। मोमेंटम रहा तो, तो उससे ज्यादा बन सकता है। तो आप पैसों की चिंता मत करिए, आप सिर्फ सही जगह पे ट्रेड लीजिए। सही जगह कौन सा होगा, जो होगा नौ बज के बाईस मिनट या नौ बज के तेईस मिनट सबसे सही होगा। अगर आप सिंगल ट्रेड ले रहे हैं, सिंगल का मतलब सिंगल पोजीशन, नेकेड बाय कर रहे हैं, कॉल लेंगे आप पुट लेंगे, तो नौ बज के तेईस मिनट सबसे आपके लिए सटीक होगा। आइए थोड़ा सा और एक दो हम और टेस्ट कर लेते हैं कि एक दिन पहले आ, ये वाला जो देख रहे हैं तो ये वाला, ये वाला भी कर सकते हैं। ये देखिए ये क्या है, ये जो मुहूर्त ट्रेडिंग था, मार्केट हमेशा एक जैसे ही काम करता है। अब देखिए शुरुआत का क्या हुआ, पहला पांच मिनट बना, अगला कैंडल फिर ऊपर जाने लगा और ऊपर ही रहा, ये सेकंड वाला कैंडल। तो ये भी अगर एक्सपायरी होता, हम मान लेते अगर ये एक्सपायरी भी होता तो तीसरे मिनट में मार्केट ऊपर जाना शुरू किया। पहले मिनट में क्या हुआ, जब ये सेकंड कैंडल बनना शुरू हुआ, ये ऊपर गया, फिर वापस नीचे आया और फिर धीरे धीरे फिर से यहाँ पे ऊपर जाने लगा। तो कुल मिला के ये बुलिश ही ट्रेंड था। तो आप अगर यहाँ से बाय करते तो आपको हंड्रेड परसेंट फायदा हो जाता था। एक दो और देख लेते हैं, चीजें आपको समझ में आने लगेगी। ये देखिए यहां पर भी वही मामला सारे के सारे वैसे ही है। देखिए पहला कैंडल बन गया, हमने इसको मार्क कर दिया। अगला कैंडल क्या हुआ था, नीचे आना शुरू हुआ, क्योंकि इसका विक देखिए कितना बड़ा है, सेकंड कैंडल का विक बहुत ज्यादा बड़ा है। इसका मतलब यह हुआ था कि मार्केट शुरुआत में अच्छा खासा पहले नीचे आया। देखिए इस कैंडल को देखिए, इस कैंडल सेकंड वाले कैंडल को देखिए, मार्केट पहले नीचे आया और फिर दो तीन दो ढाई मिनट बाद मार्केट फिर ऊपर जाने लगा। तो इसलिए हम यहां पे ले लेंगे कॉल।
और जैसे हमने कॉल लिया फिर क्या होगा, देखिए मार्केट यहां से अगर हम यहां से भी अगर ले लेते, क्योंकि तीसरे मिनट मार्केट लगभग यहां तक आएगा, तो यहाँ पे क्या चल रहा है अभी 43,570, मार्केट कहां तक ऊपर गया था, यहां तक ऊपर गया था 570, याद रखिएगा। और ये 597, और फिर थोड़ा सा और नीचे आया, और लेकिन ये बहुत ज्यादा नीचे नहीं है। देखिए अगर आप यहां से भी लेते तो मार्केट ऊपर गया, फिर नीचे आया, और फिर पोजीशन बनाते हुए मार्केट बहुत ऊपर ही गया। कुल मिला के ये देखिए, कुल मिला के आप यहाँ पे अगर होल्ड करते हैं कितना सारा, तो 720 तक गया। कहां से, 583 से लेके 570 से लेके इतना बड़ा। आपको बस करना क्या होता है, क्योंकि आपको स्टॉप लॉस भी सेट करने होते हैं। स्टॉप लॉस की अगर हम बात करते हैं तो हमेशा अपना स्टॉप लॉस जो है वो अपने पॉइंट के हिसाब से भी रख सकते हैं, और आप जो है ये जो ये जो यहाँ पर जो आपको स्ट्राइक प्राइस दिख रहा है इसके हिसाब से भी रख सकते हैं, मतलब प्रीमियम पे भी रख सकते हैं और आपने जो स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करके रखा है उसके हिसाब से भी आप रख सकते हैं। चलिए अब हम बात करेंगे हमारे दूसरे स्ट्रेटेजी के बारे में। दूसरा स्ट्रेटेजी होगा, मैं आपको यहाँ पे सबसे पहले दिखा देता हूं। दूसरा हमारा स्ट्रेटेजी होगा वो होगा 922 पे, एकदम एग्जैक्टली 922 पे आपको ये वाला करना है। 922 पे क्या होने वाला है अब इसको सुनिए। 922 पे आपको यहाँ पे दोनों खरीदना है, आपको हेजिंग करना है। कैसे, एक कॉल एक पुट लेना है। और नौ बज, अब एक बात मैं आपको साथ में बता दूं, यहाँ पे आपका आ, जो टाइम फ्रेम होगा उसको आपको बदलना पड़ेगा, एक मिनट करना पड़ेगा, ठीक है। ये पांच मिनट में काम नहीं चलेगा। तो एक मिनट करने के बाद आपको एक कॉल एक पुट लेना है। अब सबसे पहले हम टारगेट की बात करते हैं। तो टारगेट की अगर हम बात करें, यहाँ पे जिस तरीके से हम सबसे पहले स्ट्रेटेजी में हम देख रहे थे कि वहां पे आप 50 से लेकर 80% तक का आप रुक सकते हैं, लेकिन यहाँ पे केवल और केवल 20% तक ही आप रुकेंगे। 20 से 30 बहुत हो गया, आप इससे ज्यादा रुकेंगे नहीं, क्योंकि आपके पास कॉल भी होगा पुट भी होगा, क्योंकि दोनों का प्रीमियम समान गति से बढ़ेगा और घटेगा। लेकिन जो ऊपर जाएगा, मतलब जो जिस तरफ मार्केट का रुझान होगा वो बढ़ेगा बड़ा तेजी से, तो वो कम से कम आपको 20 से 30% दे ही देगा, बहुत आराम से दे देगा। तो इसलिए आपको, हाँ, ट्रेडिंग टाइम क्या होगा याद रखिए, मतलब आप शुरू कर देंगे, आपका काम चालू हो जाएगा नौ बज के इक्कीस मिनट से आपका काम चालू हो जाएगा, नौ बज के बाईस मिनट में आपका काम खत्म हो जाएगा। 21 मिनट से काम शुरू होने का मतलब क्या है, मतलब नौ बज के इक्कीस मिनट होने के तीस सेकंड बाद, बड़ा हाथ चलाना है फास्ट यहाँ पे, याद रखिएगा, इस समय को याद कर लीजिएगा। नौ बज के इक्कीस मिनट होने के तीस सेकंड बाद आपको तुरंत एक कॉल ले लेना है, तुरंत एक पुट ले लेना है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग मुझसे सवाल करते हैं, सर हमको प्रीमियम में या स्ट्राइक प्राइस कैसे चुने, सेम स्ट्राइक प्राइस चुने या अलग-अलग चुने। यहाँ पे मैं स्ट्राइक प्राइस की मैं बिल्कुल बात नहीं करूंगा, मैं आपको सिर्फ प्रीमियम की बात करूंगा। यहाँ पे आप स्ट्राइक प्राइस आप चुन सकते हैं कि आप इन द मनी में लेना चाहते हैं, आउट ऑफ द मनी में लेना चाहते हैं, आपको जहां लेना है आप वहां पर लीजिए। यहाँ पे सबसे अच्छा होगा कि आप जो भी प्रीमियम ले रहे हैं उसके आसपास दूसरा वाला लीजिए। मान लीजिए पचास रुपए एक्सपायरी का दिन है, हो सकता है आपको सब कुछ तो सस्ता मिल जाता है, तो पचास रुपए का अगर आप यहाँ पर एक कॉल ले रहे हैं तो कम से कम उसके दो रुपए आगे या दो रुपए पीछे का आपको पुट लेना है। मतलब पुट कितना हो सकता है, बावन रुपए का पुट हो सकता है या अड़तालीस रुपए का पुट हो सकता है। दो रुपए का बस फर्क रखिए, दो तीन रुपए बहुत हो गया। ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा फर्क होना चाहिए। अगर आपने इसको पचास पे लिया है कॉल तो आप पुट ले रहे हो वहां पे चालीस पे, इतना बड़ा फर्क मत रखिए, सिर्फ दो तीन रुपए का फर्क रखिए, काफी हो जाएगा। और मैंने आपको समय बता दिया है नौ बज के इक्कीस मिनट और तीस सेकंड होने के बाद आपको एक कॉल और पुट ले लेना है। अब देखते हैं और टारगेट कितना है, बीस से तीस प्रतिशत का हमारा टारगेट होगा। आइए देखते हैं कि मार्केट क्या करता है नौ बज के बाईस मिनट में, मतलब मार्केट के सातवें, मार्केट खुलने के सातवें मिनट बाद मार्केट ना एक दिशा पकड़ता है। मैं आपको बताता हूं, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम चले जाएंगे मार्केट के शुरुआती में। ये आ गए हम शुरुआत में मार्केट के। अब देखिए मार्केट क्या करता है शुरुआत में, ये आए, यहाँ पे गिन सकते हैं आप, एक दो तीन चार पांच छह, ये छठवां कैंडल है। मैंने आपको क्या कहा, छठवां कैंडल, नौ बज के इक्कीस मिनट मतलब ही छठवां कैंडल है। और वहां से आप तुरंत ले लेंगे एक कॉल और एक पुट। अब आप जैसे और कॉल और पुट आप ले लेते हैं तो फिर मार्केट क्या करता है, आपको वहां से कैसे पैसे देता है उसको आप जरा आप ध्यान से देखिए। आप दोनों लेंगे तो इसका मतलब आप बे, बेहद जबरदस्त तरीके से आप इसको होल्ड कर सकते हैं। अब देखिए आपने कहां से लिया, आपने यहां पर लिया, यहां कहीं लिया आपने, ठीक है, और आप यहां से फिर होल्ड कर रहे हैं। मार्केट थोड़ा नीचे आएगा, फिर धीरे धीरे कंसोलिडेट किया, फिर ऊपर गया और फिर धड़ाम से फिर नीचे गिरा। तो आपका जो ये पुट का जो पोजीशन था, ये पुट का पोजीशन बहुत तेजी से बढ़ेगा। हाँ, आप कहेंगे सर हमारा तो यहाँ पे एक्सपायरी है तो प्रीमियम डीके होगा, बेशक होगा, पर घबराना आपको नहीं है कि दोनों में आपको प्रीमियम डीके दिखा सकता है, दोनों में प्रीमियम डीके दिखाएगा, क्योंकि थोड़ी देर बाद जैसे मार्केट कंसोलिडेट करेगा आप तो पहले ही डरना शुरू कर देंगे, अरे दोनों का ही तो प्रीमियम घट रहा है तो दोनों का ही रेट दिखा रहा है। तो इसलिए एक्सपायरी का आपको यही तो मजा आएगा कि आप एक्सपायरी में उतना ही रुपए खर्चा करेंगे जितना आप सहन कर सकते हैं। इसलिए तो हम कहते हैं एक्सपायरी में पैसा ज्यादा क्यों बनता है, क्योंकि अगर उसमें थोड़ा बहुत अगर हमारा चला भी जाता है लेकिन वो वापस आ जाएगा सूद समेत। तो यहाँ पे होल्ड करते तो मार्केट इतना सारा नीचे गिरेगा, कहां से कहां पहुंच जाएगा। देखिए मैं आपको अगर मैं पॉइंट्स गिन के बताऊं, जैसे कि आप अगर यहां से कहीं ले रहे हैं तो ये कितना है 840, पर आपको मैंने क्या कहा, आपको 20% तक के लिए आपको वेट करना है। और मार्केट कहां तक गिरा, अगर मैं गिरावट को अगर यहां पे नोट करूं तो ये देखिए छह सौ सतासी, आठ सौ चालीस से छह सौ सतासी, लगभग ये 160 पॉइंट मार्केट नीचे आया वहां से 160 पॉइंट। तो 160 पॉइंट में तो आपका कितना सारा पैसा ज्यादा बन जाएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ये एक दिन का मैंने आपको दिखाया है, अगले दिन का भी देखते हैं। अगला दिन मतलब मुहूर्त ट्रेडिंग से पहले शुक्रवार का, यहाँ पे हम चले जाएंगे। सबसे पहले ये देखिए, चीजों को ध्यान से देखेंगे तो आप बहुत अच्छा सीख पाएंगे। कौन सा नंबर है? छठवां, एक दो तीन चार पांच छह, ये वाला कैंडल, और इस कैंडल पे आपको ले लेना है ट्रेड। अब देखते हैं ट्रेड लेने के बाद क्या होता है। ट्रेड आपने ले लिया है तो मार्केट फिर उसके बाद क्या किया, देखिए मार्केट का रुझान देखिए, समय के साथ साथ मार्केट देखिए धीरे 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 करके फिर ऊपर ही चला है। आपका पैसा कहीं नहीं जाएगा, आपका पैसा आपको मिलेगा ही मिलेगा, और इसलिए आपको बिल्कुल निश्चित, एकदम निश्चिंत रहना है। देखिए मार्केट कहां से कहां पहुंचा। अगर मैं इसको गिनूं भी, छठवां कैंडल ये वाला रेड वाला कैंडल कौन सा मैं आपको दिखा देता हूँ, ये छठवां कैंडल रेड वाला कैंडल है, यहाँ पे 559 है। तो 559 पे अगर आप एक कॉल एक पुट ले लेते हैं और आप मार्केट को 10, 10:30, 11 बजे तक भी होल्ड करते हैं तो देखिए मार्केट कहां से ही पूरा सीधा सीधा 200 पॉइंट का चढ़ाई है, 200 पॉइंट एक घंटे के अंदर, एक घंटा पूरा भी नहीं लग रहा है, एक घंटे के, हाँ एक घंटे के अंदर मार्केट 200 पॉइंट ऊपर चला गया। आपका तो यहाँ पे सारा पैसा कवर हो जाएगा जो आपने हफ्ते भर में अगर नुकसान किया होगा तो। आइए एक दो और देख लेते हैं, फिर हम अपने दूसरे सेटअप पे चलेंगे, दूसरे स्ट्रेटेजी पे चलेंगे। अब देखिए इसको देख लीजिए, नौ बज के इक्कीस मिनट पे ट्रेड लेने का बड़ा फायदा देखिए। क्यों? ये सब मैंने ढूंढ के आप लोगों के लिए, और सब फ्री है, कोई कोर्स खरीदने की बिल्कुल आपको जरूरत नहीं है। देखिए एक दो तीन चार पांच छह, इस कैंडल को देखिए। अब यहां से मार्केट का पूरा ट्रेंड बदल गया है। यहां से मार्केट देखिए कितना, यहां से अगर मैं इसको गिनूं, ये देखिए ये, ये है पांच सौ इकसठ, forty three thousand sixty one, five sixty one. अब मार्केट यहां से कितना ऊपर गया है, ये देखिए सेवन फोर्टी टू, कितना सारा ऊपर गया है, लगभग लगभग 200 पॉइंट ही है ये। तो मार्केट अगर आप एक कॉल पुट लेते तो भी, और मार्केट अगर 200 पॉइंट ऊपर जाता है तो मेरे हिसाब से यहाँ पे 50% का आपका तो प्रॉफिट हो ही जाएगा, बहुत आसानी से, बहुत आसानी से आपका 50% आपका प्रॉफिट हो ही जाएगा। चलिए वापस अब हम हमारे तीसरे स्ट्रेटेजी पे चलते हैं। इस स्ट्रेटेजी को एग्जीक्यूट करने के लिए हमको सबसे वो समय पे चले जाना है जो होगा आपका ठीक 1 बजे, 1 पीएम।
एक बजे ही क्यों? क्योंकि एक बजे मार्केट अपना एक मोमेंट तैयार, मोमेंटम जो है एक एक रफ्तार पकड़ता है मार्केट मार्केट। तो ऐसे समय पे आपको उस मोमेंटम को बिल्कुल भी कभी मिस नहीं करना चाहिए। हाँ, तरीका आपका वही होगा, आपको यहां पे भी एक कॉल और एक पुट आपको लेना पड़ेगा। अब यहां पे एक फायदा होगा जो आपको सुबह जो नहीं मिल रहा था वो होगा, यहां पे आप प्रीमियम बेशक आप यहां पे कम ले सकते हैं। यहां पे प्रीमियम कितना कम ले सकते हैं इस बारे में सबसे पहले एक बार हम चर्चा कर लेते हैं। आप यहां पे पांच रुपए से लेके ऊपर आप जो भी प्रीमियम लेना चाहे, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, क्योंकि तब तक मार्केट में इस प्रीमियम का इंट्रिंसिक वैल्यू बहुत शानदार तरीके से बढ़ जाएगा। मतलब मार्केट अगर थोड़ा भी मूव करेगा, जो आपका इन द मनी जिस तरीके से काम कर रहा था सुबह, मार्केट में आप जब आएंगे एक्सपायरी के दिन तो ये पांच रुपए वाला आपके लिए सेम उतनी ही तेजी से वो काम करना शुरू कर देगा एक बजे के बाद। तो यहाँ पे आप चाहे तो पांच रुपए का प्रीमियम लीजिए, बीस रुपए का लीजिए, पचास, आपकी मर्जी है। मेरा कहने का मतलब है कम से कम आप, आप पांच रुपए का ले सकते हैं। और यहां से आप जितना लॉट बढ़ाना चाहते हैं आपके कैपिटल के अनुसार। अब मैं सबसे पहले अगर मैं कैपिटल की भी बात करूं तो कितना कैपिटल से आप बहुत बढ़िया पैसा निकाल सकते हैं, सबसे पहले वो समझ लेते हैं। यहां पे मेरे अनुसार कि आप अगर एक बजे का अगर आप ट्रेड कर रहे हैं और आपके पास कम से कम, मतलब आप एक बहुत अच्छा एक अमाउंट निकाल सकते हैं, वो होगा आपके लिए तीन हजार का कम से कम। बहुत, वो तो आप मेरे ख्याल से सौ दो सौ में या तीन सौ में तो आपका दोनों एक एक अगर आप क्या कहते हैं लॉट लेते तो वो निकल जाएगा। मैं मैं उतना कम में नहीं जा रहा हूं, मैं कह रहा हूं अगर आप अच्छा खासा कमाना चाहते हैं, बहुत बढ़िया पैसा जो आपके हफ्ते भर का पूरा आ, कमाई करके दे, तो तीन हजार रुपए, पंद्रह सौ रुपए आप कॉल में लगाइए, पंद्रह सौ रुपए आप पुट में लगाइए। अब इसमें जितना भी आपका आ, आ, पैसा बनता है, जितना आपका लॉट बनता है, चाहे आप bank Nifty, Nifty, fin Nifty, आप किसमें भी करें, तो पंद्रह सौ पंद्रह सौ अगर आप हिसाब करके करेंगे, यहाँ पे आपका पैसा बहुत बढ़िया बनेगा। अब मैंने आपको समय बता दिया है, ठीक एक बजे, एक बजे आपको यहां पर ट्रेड ले लेना है। टारगेट की अगर हम बात करेंगे तो टारगेट भी यहां पे हमारा उतना ही होगा, यहां पे टारगेट थोड़ा सा छोटा होगा। जो हमारे नौ बज के बाईस मिनट वाला था ना, उतना बड़ा, मतलब जहां पे हम बीस से तीस परसेंट ले रहे थे, अब यहाँ पे उतना बड़ा हमारा नहीं होगा। यहाँ पे हमारा थोड़ा सा हम इसको छोटा कर देंगे, ये हमारा हो जाएगा पंद्रह से लेके पच्चीस तक, इतना ही होगा। लेकिन याद रखिए, अब देखिए मैं आपको लगातार अलग-अलग समय पे आपको मैं ट्रेड लेने के लिए कह रहा हूं, तो आप सिर्फ एक ही के बारे में मत सोचिए अरे ये तो बड़ा कम लग रहा है, ऐसा मत सोचिए। क्योंकि आप सुबह से अगर ट्रेड वो समय पे अगर आप, जैसे कि मैंने आपको बताया नौ इक्कीस, नौ इक्कीस को एक बताया, फिर मैंने नौ बाईस को एक बताया, अब मैं एक बजे के, तो दिन में अगर आप चार ट्रेड भी लेते हैं और एक्सपायरी के दिन, अब तो पांचों दिन एक्सपायरी है, आपका प्रॉफिट बहुत बढ़िया होगा। देखिए पंद्रह से पच्चीस प्रतिशत का हम एक ट्रेड लेंगे, यहाँ पे हम अपना प्रॉफिट रखेंगे, कॉल और पुट दोनों एक साथ ले लेंगे और फिर मार्केट जिस भी दिशा में जाए हमको बस प्रॉफिट से मतलब है। तो कुल मिला के तीन हजार का, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, आप चाहे तो आप कितना भी खर्चा करिए, तीन हजार का पंद्रह परसेंट कितना हो सकता है, तीन हजार का पंद्रह परसेंट होता है साढ़े चार सौ रुपए, ठीक है। ये हो गया आपका तीन हजार का पंद्रह परसेंट। अब साढ़े चार सौ रुपए आप कहेंगे सर साढ़े चार सौ रुपए कुछ कम नहीं लग रहा है, कम तो लग रहा है, लेकिन बड़े सटीकता से अगर आपको पैसे मिल जाता है आपको और क्या चाहिए। दिन में आप तीन चार ट्रेड ले रहे, अब ऊपर आप जितना खर्चा कर सकते हैं, तीन हजार पे साढ़े चार सौ, उस हिसाब से आप सोचिए कि आप अगर छह हजार खर्चा करते हैं तो आपका यहाँ पे बहुत आसानी से नौ सौ बन जाता है। इस तरीके से आप सोच के देखिएगा तो आपका पैसा बहुत बढ़िया बनेगा। अब देखते हैं कि मार्केट में अगर आप एक बजे यहाँ पे अगर ट्रेड करते, एक बजे का है ये वाला कैंडल एक बजे का है, और यहाँ से मार्केट बहुत अच्छा खासा ऊपर गया, आपको यहाँ पे पैसा बना के दे देगा। अगला अगर हम बारह तारीख के, बारह तारीख तो चलिए वो तो गया ही नहीं था, यहाँ पे देखते, ये देखिए मैं जो कहता हूं कि एक बजे क्या होता है, एक बजे का देखिए ये ट्रेड, ये वाला कैंडल ग्रीन वाला जो कैंडल है एक बजे का है। अब वहां से मार्केट को देखिए फॉल कितना ज्यादा हुआ, यहां तक मार्केट नीचे आया, कहां से नीचे आ रहा, आठ सौ के पास से सीधा साढ़े छह सौ, तो डेढ़ सौ पॉइंट का मार्केट आपको एक डाउन डाउनफॉल आपको दे रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको एक तरीका और बता सकता हूं कि आप बहुत बार हो सकता है आप थोड़े से कंफ्यूज हो सकते हैं कि हाँ मार्केट आ, कितने पॉइंट के बाद हम आ, एक गारंटी के साथ हो सकता है कि सर हम किसी एक को एग्जिट करें। हाँ, ऐसा किया जा सकता है। अगर मार्केट मान लीजिए आपने यहाँ पर एंट्री किया है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे forty three thousand eight hundred पे आपने एंट्री किया है और आप चाहते कि सर हम बीच में जाके एक जगह पे उसको काट दे, एक लेग को काट दे ताकि हमें थोड़ा सा ज्यादा प्रॉफिट हो जाए, बिल्कुल किया जा सकता है। वो होगा जब मार्केट 100 पॉइंट ट्रैवल कर चुका होगा। आपने जहां पे भी ट्रेड लिया है वहां से जब मार्केट 100 पॉइंट ट्रैवल कर चुका होगा तब जाके आप एक काट दीजिए। फॉर एग्जांपल अगर मार्केट 43,800 पे आपने लिया है और मार्केट पहुंच गया अभी 43,700 तक पहुंच गया है, मार्केट मतलब नीचे गिर रहा है, तो ऐसे समय पे आप कॉल को काट सकते हैं, पुट को होल्ड करिए। तो कॉल को काटने के बाद देखेंगे पुट तो और नीचे जाएगा, अब कॉल में जितना नुकसान हो रहा था वो तो आपका खत्म हो जाएगा, अब पुट का जो प्रीमियम वो बढ़ता जाएगा, तो यहाँ पे आपका प्रॉफिट भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। पर ये 100 पॉइंट से कम में मत कीजिएगा, ये कम से कम 100 पॉइंट आपको रखना ही पड़ेगा, क्योंकि मार्केट कभी भी वोलेटाइल, बैंक निफ्टी तो बहुत एक्सट्रीम वोलेटाइल होता है, मार्केट ऊपर नीचे, तो आप घबरा जा सकते हैं। तो कम से कम 100 पॉइंट तक वेट करेंगे तो मार्केट वो 100 पॉइंट तक एक दिशा तय कर लेता है और उसके बाद वापस नहीं आएगा। 100 पॉइंट से फिर 150 जा सकता है, 200 जा सकता है। आप सोच के देखिए अगर मार्केट 200 पॉइंट भी ट्रैवल करता है, आपने जहां से ट्रेड लिया 100 पॉइंट तक आप आए और मार्केट ने आपको जो भी थोड़ा बहुत 5-10 रुपए अगर वो दे देता है, ज्यादा ही देगा, मैं उदाहरण दे रहा हूं, और आपने फिर एक को काट दिया और मार्केट वहां से और 100 पॉइंट नीचे गया, तो आपका पुट का अभी मान लीजिए पुट चल रहा था आपका, एक एग्जांपल मैं दे रहा हूं, 43,800 पे आपने लिया और आपका पुट चल रहा होगा, आपने पचास रुपए का लिया और जैसे मार्केट 700 पे पहुंचा आपका पुट का प्रीमियम बन गया है पचास का, मान लीजिए अस्सी बन गया, एक उदाहरण मैं आपको दे रहा हूं। लेकिन यहां से जैसे आप अस्सी बन गया और आपने पचास का एक कॉल भी लिया था, वो आपका मान लीजिए पचास का खरीदा था, वो चला गया बीस रुपए या वो चला गया आपका तीस रुपए। अब वहां से आप जैसे उसको काट देंगे तो उसका पैसा खर्चा होना बंद हो जाएगा, नुकसान होना बंद हो जाएगा। लेकिन ये अस्सी मार्केट तो और गिर रहा है, अब ये अस्सी वाला और सौ पॉइंट अगर ट्रैवल करेगा तो ये बहुत आसानी से एक सौ साठ बन जाएगा। मतलब आपका प्रॉफिट हो सकता है कि स्ट्रैडल में भी आप तीन गुना पैसे कमा सकते हैं। बस ये तरीका इस्तेमाल करिएगा कि मार्केट जैसे सौ पॉइंट ट्रैवल करेगा तो फिर दूसरे वाला जो लेग, जो अपोजिट लेग है, उसको फिर आपको काट देना है। एक बात याद रखिएगा, इसमें खतरा थोड़ा भी नहीं होता है, प्रैक्टिस से और ज्यादा आप निखर जाएंगे। तो ये ये हो गया हमारा आज का ये दूसरा तरीका। चलिए इसको थोड़ा सा और एग्जाम्पल हम थोड़ा सा और देखेंगे। यहाँ पे एग्जाम्पल की अगर हम और भागते हैं तो ये देखिए, और एक ये वाला देखिए, यहाँ पे एक एक बज ये वाला कैंडल यहाँ पे आप ले लेंगे एक। लेने के बाद अब ये बहुत ज्यादा ट्रैवल नहीं कर रहा है, ये सिर्फ सौ पॉइंट ट्रेवल किया। अब सौ पॉइंट ट्रैवल किया मतलब यहाँ पे आपको वक्त नहीं मिलेगा कि आप दूसरे को एग्जिट करें। अब यहाँ पे जितना भी आपको प्रॉफिट मिल रहा है, थोड़ा किसी दिन अगर आपका लॉस भी होता है उसको भी बुक करना आपको सीखना पड़ेगा। चलिए अब हम आ जाते हैं हमारे दूसरे टाइम पे। दूसरा हमारा जो मेरा जो एक फेवरेट है चौथा वाला, वो उसका समय है ठीक दो बज के सोलह मिनट, पंद्रह मिनट नहीं, दो बज के सोलह मिनट पे आपको यहाँ पे ट्रेड लेना है। यहां पर भी सेम आपको एक कॉल लेना है और आपको एक पुट लेना है। अब इसका क्या फायदा होगा, यहां पे आप ट्रेड अगर करते हैं तो यहां पे और तेजी से आपका बढ़ता है। पर यहां पर एक बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, यहां पे आउट ऑफ द मनी काम नहीं करेगा, आप यहां पे बुरी तरीके से फंस सकते हैं आउट ऑफ द मनी अगर आप लेते हैं। मतलब यहां पे आपको इन द मनी में ही काम करना पड़ेगा, यहाँ पे आउट ऑफ द मनी आपके लिए नहीं होगा। एक कॉल एक पुट दोनों भी इन द मनी. क्यों, मैं मैं आपको समझा देता हूं। आउट ऑफ द मनी का प्रीमियम यहाँ पे इतना ज्यादा तेजी से घटेगा कि मार्केट अगर मान लीजिए चढ़ भी रहा है ना और थोड़ी देर अगर रुक गया तो आपका प्रीमियम पूरा घट जाएगा, डीके हो जाएगा। इसलिए आईटीएम में ही ट्रेड करना है दो बज के सोलह मिनट पे। अब यहाँ पे दो बज के सोलह मिनट पे एक कॉल एक पुट ले लेंगे, टारगेट हमारा कितना होगा वही, यहाँ पे आप बहुत आसानी से 20 से 50% तक भी आप वेट कर सकते हैं, क्योंकि प्रीमियम बहुत बहुत खतरनाक स्पीड से बढ़ता है। चीजें वही है, 100 पॉइंट चला जाएगा, दूसरे को आपको निकाल देना है। आइए एक दिन का देख लेते हैं अभी यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल ये वाला। अब देखिए इसको हम एक मिनट के टाइम फ्रेम में बदल देते हैं तो चीजें और हम आसानी से समझ पाएंगे।
देखिए फर्ज करते अगर यही दिन अगर होता, ये जो जिस दिन की हम बात कर रहे हैं, अगर इसी दिन अगर आप लेते तो ये दो बज के सोलह मिनट कहा है, ये है दो बज के सोलह मिनट। अब यहाँ पे अगर आप ट्रेड करते, ये तेरह तारीख की बातें हो रही है, यहाँ पे अगर ट्रेड करते तो मार्केट यहाँ से फिर ऐसे पहुंचा। और अगर हम पॉइंट्स की बात करेंगे तो ये बहुत ज्यादा बड़ा पॉइंट्स नहीं है, लेकिन मार्केट में जब थोड़ा भी यहाँ पे बढ़ेगा आपका प्रीमियम बहुत तेजी से बढ़ने वाला है, आपका फायदा होगा ही। तो मैंने आपको टारगेट पहले बता दिया, 20 से 50% के बीच में जहां भी मिल जाए, कभी 30% मिल सकता है, कभी 25 मिल सकता है, कभी 40 मिलता है, जो मिलेगा आपको उसको बुक कर लेना है। एक दो, एक दो हम प्रैक्टिस और कर लेते हैं, एक दो मैं आपको एग्जांपल और दिखा देता हूं। ये, ये हम आ गए हैं उससे पहले दिन वाला नौ, अभी हमको दोबारा चले जाना है, टाइम आपको याद ही होगा कौन सा टाइम था, दो बज के सोलह मिनट, ये दो बजे का समय है और ये हम पहुंच गए दो बज के सोलह मिनट। अब ध्यान से देखिए, दो बज के सोलह मिनट कहाँ है हमारा, ये वाला, ये वाला कैंडल है दो बज के सोलह मिनट। अब ये दो बज के सोलह मिनट पे आप यहाँ पे जैसे आप ट्रेड लेते हैं तो मार्केट कम से कम यहाँ पे सौ पॉइंट के आसपास मार्केट नीचे आया। तो सौ पॉइंट के आसपास भी अगर नीचे आता है, यहाँ पे प्रीमियम इतने तेजी से बढ़ेगा तो आपका वहां पे फायदा हो ही जाएगा, गारंटी के साथ हो जाएगा। बस आपको एक कॉल एक पुट लेके आपको छोड़ देना है और यही प्रैक्टिस आपको हफ्ते के पांचों दिन करना है। बिल्कुल बिल्कुल ये मत सोचिए कि आज बैंक निफ्टी का एक्सपायरी है, बस ये देख के चलिए कि किस दिन किसका एक्सपायरी है। हाँ, प्रैक्टिस जरा आपको ज्यादा करना पड़ेगा, प्रैक्टिस ज्यादा करेंगे बहुत ज्यादा फायदे में रहेंगे। तो मेरे हिसाब से प्रैक्टिस कितना दिन आपके लिए सही रहेगा, तो देखिए आप अगर इसको एक महीना भी अगर प्रैक्टिस करते हैं, हफ्ते में चार, महीने में चार हफ्ता होता है, एक हफ्ते में पांच एक्सपायरी है और पांचों एक्सपायरी को आप प्रैक्टिस करिए एक महीना, कुल मिला के फाइव फोर जा ट्वेंटी, बीस दिन आप प्रैक्टिस करेंगे। तो 20 दिन जैसे आप प्रैक्टिस करते हैं तो 20 दिन के बाद एक महीने बाद आपका कॉन्फिडेंस लेवल, आपको सारे चीजें समझ में आ जाएगा कि कितना प्रॉफिट होगा, किस तरीके से स्टॉप लॉस को देखना है, किस तरीके से प्रॉफिट को मैनेज करना है, कब एंट्री करना है, कब एग्जिट करना है, मैंने आपको सारा चीज बता दिया है। और इसी को आप लेके आगे चलते रहिए, आप देखेंगे कि बस आपको फिर एक्सपायरी के अलावा आपको कुछ अच्छा नहीं लगेगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।